आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
नमस्कार, स्वागत है आपका Doubtnut पर। हमारा प्रश्न है, यदि दो बटे एक्स धन तीन बटे वाई बराबर नौ बटे एक्स गुणे वाई और चार बटे एक्स धन नौ बटे वाई बराबर इक्कीस बटे एक्स गुणे वाई, जहां एक्स शून्य के बराबर नहीं है और वाई भी शून्य के बराबर न हो, तो एक्स धन वाई का क्या मान है? चार विकल्प दिए गए हैं और इस प्रश्न को करते हैं हल। यहाँ पर हमें दो समीकरण दिए गए हैं। पहला समीकरण दो बटे एक्स धन तीन बटे वाई बराबर है नौ बटे एक्स वाई के। दूसरा समीकरण बराबर है चार बटे एक्स धन नौ बटे वाई बराबर है इक्कीस बटे एक्स गुणे वाई के। तो यहाँ से हम पहले समीकरण और दूसरा समीकरण, पहले समीकरण को दो से गुणा किया और दूसरे समीकरण को एक से गुणा किया और इनको घटा दिया। तो अब यहाँ पर हमारे पास बचेगा दूसरे समीकरण से पहले समीकरण का दो गुना घटा रहे हैं, तो यहाँ पर हमारे पास बचेगा तीन बटे वाई बराबर तीन बटे एक्स गुणे वाई के। तो वाई से वाई कट जाएगा, एक्स का मान आ जाएगा यहाँ से एक। यदि x एक के बराबर है तो अब किसी भी एक समीकरण में x बराबर एक रखेंगे और y का मान प्राप्त करेंगे। दूसरे समीकरण में हमने x बराबर एक रखा तो चार बटे x है, चार बटे एक धन नौ बटे y बराबर है इक्कीस बटे x गुणे y, यानी एक गुणे y जो कि y के बराबर होगा। अब यहाँ से इसको करते हैं हल, तो चार धन नौ बटे y ऋण इक्कीस बटे y बराबर शून्य के है। तो यहाँ से इसको हमने हल किया तो चार बराबर आ जाएगा बारह बटे वाई, चार से बारह कटेगा तीन बार में, ये एक बार में, तो y का मान आ जाएगा तीन। Y का मान तीन आ गया है, x का मान a आ चुका था, x एक के बराबर है, y तीन के बराबर है। हमसे पूछा गया है यहाँ पर x और y का योगफल, तो x बराबर एक, y बराबर तीन रखेंगे तो एक और तीन का योगफल आ जाएगा चार, चार हो जाएगा हमारा सही उत्तर। अब चयन करते हैं सही विकल्प का, तो यहाँ पर तीसरा विकल्प दिया गया है चार। तो धन्यवाद, मिलते हैं अब नए प्रश्न के साथ।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।